भारतिय पारंपरिक चिकित्सा में संजीवनी शब्द अक्सर पौरानिक या पौरानिक जड़ी बूटियों से संबंधित होता है, जिनके बारे में माना जाता है कि उनमें जीवन रक्षक और उपचार गुण होते हैं। हालां कि संजीवनी नामक कोई विशिष्ट वनस्पती इकाई नहीं है, लेकिन आयूरवेद जैसी पारंपरिक भारतिय प्रणालियों में विभिन जड़ी बूटियां ऐसे गुणों से जुड़ी हुई है, इनहीं जड़ी बूटियों में से एक है सेला जिनेला के विशिष्ट गुणों और लाभों पर वैज्ञानिक शोध सीमित है, और हो सकता है कि इसकी व्यापक आधुनिक वैज्ञानिक जांच न हुई हो, पारंपर एक ज्यान और उपाख्यानों के आधार पर सेला जिनेला ब्रायोप्टेरिस को संभावित लाभ प्रदान करने का सुझाव दिया गया है जैसे विकास को पढ़ावा देता, ऐसा माना जाता है कि इसमें ऐसे गुण होते हैं जो जीवन शक्ति और समग्र स्वास्ति को पढ़ावा देते हैं, कर्मी के तनाव से बचाओ, पारंपरिक संदर्वों का अर्थ है कि यह उच्चताप मान से का बैंगनी, UV, विकिरन और ओंक्सिडेटिव तनाव के हानिकारक प्रभावों से बचाने के लिए कि लिए किया जाता है, जो कोशिकाओं और DNA को नुक्सान पहुचा सकता है, एंटी एपोक्टोटिक गुणों से योग, कुछ पारंपरिक प्रथाओं में ऐसा माना जाता ह कि इसमें ऐसे कोण होते हैं, जो क्रमा देशित कोशिका, उम्रित्यू, एपोक्टोसिस को रोकते हैं या कम करते हैं, जो कुछ संदर्वों में फायदे मन्द हो सकते हैं, पारंपरिक उप्चारों और हर्बल उप्चारों पर विचार करते समय सावधानी बरतना सभी पारंपरिक दावों का आधुनिक वैज्यानिक अध्ययनों में कठोर परिक्षण या सत्यापन नहीं हुआ है, यदि आप औश्धिये प्रयोजनों के लिए सेलाजिनेला प्रायोप्टेरिस या किसी अन्य जड़ी बूटी के उपयोग पर विचार कर रहे हैं, तो एक कि योग के स्वास्थ्य देख भाल व्यवसाई से परामर्श करना उचित है, जो पारंपरिक चकित्सा में अच्छी तरह से वाकिफ है, वे इसके सुरक्षित और उचित उपयोग परमार्ग दर्शन दे सकते हैं, इसके अधिरिक्त यह पहचानना महत्व पूर्ण है, कि हर प्रदिव्यक्तिकत प्रदिक्रियाएं भिन्न हो सकती है, और अन्य दवाओं के साथ संभावित जोखिमों और अंतहक्रियाओं को ध्यान में रखेएंगे हैं।